हे गाइस, कैसे हो आप लोग। आज इस वीडियो में OnePlus Nord CE 4 Lite 5G का टॉप 50 प्लस अमेजिंग फीचर्स के बारे में बताऊंगा। ये वीडियो देखने के बाद बहुत आसानी से आपके फोन को इस्तेमाल कर पाओगे। होम स्क्रीन में साइड से स्वाइप करोगे, एक साइड बार खुल के आता है। यहाँ पे बहुत सारे शॉर्टकट या बहुत सारे एप्लीकेशन मिल जाएगा। एडिट के ऊपर टैप करके बहुत सारे शॉर्टकट को ऐड कर पाओगे, बहुत सारे एप्लीकेशन को भी ऐड कर पाओगे। डन कर देना, हर एक एप्लीकेशन यहाँ पे ही शो करेगा। बाय डिफॉल्ट ये फीचर्स बंद ही रहता है। इसको इनेबल करने के लिए सेटिंग के अंदर आना है, स्पेशल फीचर्स के अंदर आना है। यहाँ पे स्मार्ट साइड बार का ऑप्शन दिखाई देगा, इस फीचर्स को इनेबल कर दीजिए। इस फोन में बहुत सारे सोशल मीडिया एप्लीकेशन है और ये सारे सोशल मीडिया एप्लीकेशन को डुअल ऐप में कन्वर्ट भी कर सकते हो। उसके लिए सेटिंग के अंदर आना है, यहाँ पे एप्स का ऑप्शन दिखाई देगा, ऐप क्लोनर का ऑप्शन दिखाई देगा। यहाँ पे जो सारे सोशल मीडिया एप्लीकेशन है, सारे के सारे एप्लीकेशन को ऑन कर देना दोस्तों, डुअल ऐप में कन्वर्ट हो जाएगा। बेसिकली एक ही फोन में दो व्हाट्सएप, दो फेसबुक, दो इंस्टाग्राम ऐसे ही यूज कर पाओगे। बहुत सारे एप्लीकेशन हम लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है, वो सारे एप्लीकेशन को आप लोग पासवर्ड के जरिए लॉक भी कर सकते हो। उसके लिए सेटिंग के अंदर आप लोगों को आना है, सिक्योरिटी का ऑप्शन दिखाई देगा। थोड़ा ही नीचे आप आओगे, यहाँ पे ऐप लॉक का ऑप्शन दिखाई देगा। फर्स्ट टाइम जब आप लोग सेटअप करोगे, सेटिंग के अंदर जाके पासवर्ड क्रिएट करना पड़ेगा, कुछ क्वेश्चन पूछा जाएगा, डाल देना दोस्तों, रिसेट के टाइम में काम में आता है। ऐप लॉक को इनेबल करके जो सारे एप्लीकेशन को आप लोग लॉक करना चाहते हो इनेबल कर देना, वो एप्लीकेशन लॉक हो जाएगा। अब देखिए ये जो एप्लीकेशन, इसको मैं ओपन करने जाऊंगा, पासवर्ड मांगेगा। जब तक मैं पासवर्ड नहीं डालूंगा फोन ओपन ही नहीं होगा। कई बार हम लोग हमारे फ्रेंड को यूट्यूब देखने के लिए फोन को देते हैं, बंदा यूट्यूब तो देखता है, लेकिन दोस्तों हम लोग थोड़ा ही दूर जाने के बाद यूट्यूब से बाहर निकल के बंदा गैलरी वगैरह चेक कर लेता है। यहाँ पे भी आप लोग प्राइवेसी को मेंटेन कर सकते हो। सेटिंग के अंदर आना है, सिक्योरिटी के अंदर आ जाना है। सबसे नीचे यहाँ पे मोर सिक्योरिटी का ऑप्शन दिखाई देगा और यहाँ पे ऐप पिनिंग का ऑप्शन है, इस फीचर्स को इनेबल कर दीजिए। अब देखिए किसी को भी यूट्यूब देखने के लिए फोन दे रहे हो तो यहाँ पे दोस्तों रिसेंट मेनू में आ जाना, थ्री डॉट के ऊपर टैप करके पिन के ऊपर टैप कर देना, एप्लीकेशन पिन हो जाएगा। नहीं तो आप लोग बैक जा पाओगे, नहीं तो दोस्तों होम स्क्रीन में जा सकते हो, नहीं तो दोस्तों नोटिफिकेशन ड्रॉयर को एक्सेस कर पाओगे। इसको डिसेबल करने के लिए मेनू बटन और बैक बटन को एक साथ टैप करके होल्ड करके रखिए। अब दोस्तों ये डिसेबल हो चुका है, अभी आप लोग बाहर आ सकते हो। कोई भी एप्लीकेशन को अगर आप लोग हाइड करना चाहते हो वो भी पॉसिबल है। सेटिंग के अंदर यहाँ पे सिक्योरिटी के अंदर आना है, सबसे नीचे यहाँ पे हाइड ऐप का ऑप्शन दिखाई देगा, पासवर्ड डालिए दोस्तों। ऐप लॉक के टाइम में जो पासवर्ड आपने डाला था, जो भी एप्लीकेशन को हाइड करना चाहते हो सिलेक्ट कर लीजिए। सेटिंग के अंदर आके एक पासकोड डाल दीजिए। देखिए मैं एक पासकोड डाल देता हूं और यहाँ पे टिक कर लेता हूं। हिडन एप्लीकेशन, हिडन के ऊपर टैप करके चेक कर पाओगे। अगर आप तुरंत ही कोई भी हिडन एप्लीकेशन देखना चाहते हो, डायलर के अंदर आ जाइए, यहाँ पे डायल पैड में आ जाइए, जो पासकोड आपने डाला था या मैं डाला था वो डाल देता हूं। अभी देखिए हिडन एप्लीकेशन यहाँ पे आ चुका है और यहाँ से ही दोस्तों आप लोग तुरंत हिडन एप्लीकेशन को यूज कर पाओगे। इतना ही नहीं, आप चाहो तो कोई भी पिक्चर को भी हाइड कर सकते हो। उसके लिए आप लोगों को गैलरी के अंदर जाना पड़ेगा, कोई भी पिक्चर के अंदर चले जाइए, यहाँ पे थ्री डॉट के ऊपर टैप करके यहाँ पे सेट एज प्राइवेट के ऊपर टैप करके ओके कर दीजिए। अभी जो फाइल है वो प्राइवेट हो चुका है। प्राइवेट फाइल को चेक करने के लिए सेम प्रोसेस है दोस्तों। सेटिंग के अंदर, सिक्योरिटी के अंदर सबसे नीचे यहाँ पे प्राइवेट फाइल का ऑप्शन दिखाई देगा, पासवर्ड डालिए, इमेज के अंदर चलिए, जो पिक्चर आपने हाइड किया था वो पिक्चर यहाँ पे ही दिखाई देगा। सेट एज पब्लिक के ऊपर टैप करके डिफॉल्ट में कर दीजिए, जहां पे था दोस्तों वहां पे ही चला जाएगा, मतलब पब्लिक हो जाएगा। सिर्फ पिक्चर ही नहीं दोस्तों, ऑडियो, डॉक्यूमेंट्स या अदर्स किसी भी फाइल को आप लोग हाइड कर पाओगे। एमोलेड डिस्प्ले दिया है, ऑलवेज ऑन डिस्प्ले को भी इनेबल कर सकते हो। सेटिंग के अंदर आना है, वॉलपेपर एंड स्टाइल के अंदर आना है, ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का ऑप्शन दिखाई देगा, इसको इनेबल करना। नीचे तरह तरीके का ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का ऑप्शन है, इनमें से कोई भी ऑप्शन को सिलेक्ट कर सकते हो। इतना ही नहीं दोस्तों, इस फोन में जब भी कोई भी इनकमिंग नोटिफिकेशन या इनकमिंग कॉल आता है ना, साइड से लाइट ब्लिंक करना शुरू करता है। इसको इनेबल करने के लिए वॉलपेपर एंड स्टाइल के अंदर सबसे नीचे एज लाइटिंग का ऑप्शन दिखाई देगा। यहाँ पे देखिए कुछ इस तरीके का लाइटिंग इफेक्ट आप लोगों को शो करेगा जब भी कोई भी नोटिफिकेशन या इनकमिंग कॉल वगैरह आएगा। वॉलपेपर एंड स्टाइल के अंदर यहाँ पे दोस्तों फिंगरप्रिंट एनिमेशन का ऑप्शन दिखाई देता है। तरह तरीके का यहाँ पे एनिमेशन है, इनमें से कोई भी एनिमेशन को आप लोग सिलेक्ट कर सकते हो। डुअल चैनल एक्सेलरेशन का ऑप्शन भी देखने को मिलता है। सेटिंग के अंदर वाईफाई के अंदर आना है, यहाँ पे आप लोगों को दिखाई देगा wifi assistant, dual channel network का ऑप्शन दिखाई देगा, इसको इनेबल कर देना। यहाँ पे जो सारे एप्लीकेशन शो कर रहा है ना, बेसिकली अगर आप वाईफाई के साथ कनेक्ट हो और वाईफाई का इंटरनेट अगर स्लो है तो ये फोन क्या करेगा, ऑटोमेटिकली वाईफाई का इंटरनेट और मोबाइल डेटा का इंटरनेट एक साथ दोस्तों एक्सेस करेगा और आपको ये सारे एप्लीकेशन यूज करने में बेटर एक्सपीरियंस प्रोवाइड कराएगा। इस फोन में फ्लोटिंग विंडो का ऑप्शन भी देखने को मिलता है। कोई भी एप्लीकेशन को आप लोग यूज कर रहे हो, कई बार क्या होता है छोटा स्क्रीन में चाहिए रहता है, तो उसके लिए रिसेंट मेनू में आ जाना, थ्री डॉट के ऊपर टैप करके यहाँ पे फ्लोटिंग विंडो के ऊपर टैप कर देना। मिनी विंडो है, सिंगल टैप करने से फ्लोटिंग विंडो इनेबल हो जाता है। यहाँ पे टैप करके कहीं भी मूव करवा सकते हो। यहाँ से दोस्तों इसके स्क्रीन को बड़ा या छोटा कर सकते हो, साथ ही में फुल स्क्रीन में भी यहाँ से कन्वर्ट हो जाता है, या यहाँ पे भी ऑप्शन है और क्रॉस के ऊपर टैप कर दीजिए, बंद हो जाएगा। कई बार हम लोग बहुत सारे इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन को यूज करते हैं और अचानक बाहर आ जाते हैं, लेकिन हमारे दोस्त क्या करता है, रिसेंट मेनू में जाने के बाद ना कौन सा एप्लीकेशन के अंदर कौन सा चीज यूज कर रहे थे वो सब कुछ देख लेता है। इसको भी आप लोग प्राइवेट बना सकते हो। थ्री डॉट के ऊपर टैप कीजिए, यहाँ पे हाइड का ऑप्शन दिखाई देगा, हाइड कर दीजिए। अभी अगर इस एप्लीकेशन के ऊपर पासवर्ड लगा के रखे हो तो जब तक पासवर्ड नहीं डालोगे तब तक चेक ही नहीं कर पाओगे कि एप्लीकेशन के अंदर कौन सा चीज यूज कर रहे थे। बढ़िया फीचर्स है। नोटिफिकेशन ड्रॉयर में देखिए ये जो राउंड कलर का शेप दिया है या ये जो कलर है इसको भी चेंज कर पाओगे। सेटिंग के अंदर आप लोगों को आना है, वॉलपेपर के अंदर आना है, यहाँ पे कलर के अंदर आके देखिए यहाँ पे कुछ ऐसा कलर है, अगर मैं यहाँ पे सिलेक्ट करूं तो देखिए कलर चेंज हो चुका है। तो इसी तरीके से कलर को चेंज कर पाओगे और क्विक सेटिंग के ऊपर टैप करके दोस्तों आप लोग अलग अलग शेप में भी क्रिएट कर सकते हो। राउंड था, अभी स्क्वायर्ड हो चुका है। इस फोन में व्हाट्सएप का डिलीटेड मैसेज भी देख पाओगे। उसके लिए सेटिंग के अंदर आना है, नोटिफिकेशन के अंदर आना है, थोड़ा ही नीचे मोर सेटिंग का ऑप्शन है और नोटिफिकेशन हिस्ट्री का ऑप्शन दिखाई देगा, इसको इनेबल कर दीजिए। व्हाट्सएप का डिलीटेड मैसेज तो चेक कर पाओगे। साथ ही में दोस्तों 24 आवर्स के अंदर जो सारे नोटिफिकेशन आएगा हर एक नोटिफिकेशन को आप लोग यहाँ पे ही देख पाओगे। इस फोन के लॉक स्क्रीन में ना हर एक नोटिफिकेशन शो करता है, ये भी बहुत बुरा चीज है। इस फोन के सॉल्यूशन के लिए सेटिंग के अंदर, नोटिफिकेशन के अंदर, लॉक स्क्रीन के अंदर आना है और यहाँ पे दोस्तों शो लॉक स्क्रीन नोटिफिकेशन को डिसेबल कर दीजिए। अभी देखिए लॉक स्क्रीन में कोई भी नोटिफिकेशन शो नहीं करेगा जब तक आप नहीं चाहोगे। इस फोन में स्क्रीन ऑफ जेस्टर्स का ऑप्शन भी देखने को मिलता है। उसके लिए एडिशनल सेटिंग के अंदर आना है, जेस्टर्स एंड मोशन के अंदर आना है, स्क्रीन ऑफ जेस्टर्स का ऑप्शन मिल जाएगा। ओ लिखोगे तो लॉक स्क्रीन में कैमरा ओपन हो जाएगा, वी लिखोगे फ्लैश लाइट ओपन हो जाएगा। नीचे भी बहुत सारे ऑप्शन है, जैसे कि एम ड्रॉ करोगे यहाँ पे लॉन्च असिस्ट ओपन हो जाएगा। मैं चाहता हूँ अलग कोई भी एप्लीकेशन ओपन हो, जैसे कि मैं चाहता हूँ यहाँ पे जीमेल ओपन हो जाए। तो अभी देखिए यहाँ पे लॉक स्क्रीन में अगर मैं यहाँ पे एम ड्रॉ करूं तो यहाँ पे देखिए ऑटोमेटिकली यहाँ पे जीमेल ऑन हो चुका है। तो इसी तरीके से ये सारे शॉर्टकट को यूज कर सकते हो। जेस्टर्स एंड मोशन के अंदर ना थ्री फिंगर से आप लोग स्क्रीनशॉट ले सकते हो। नीचे स्क्रॉल के ऊपर टैप करके आप लोग लॉन्ग स्क्रीनशॉट भी ले पाओगे। जेस्टर्स एंड मोशन के अंदर रेज टू वाई का ऑप्शन भी है। मान लीजिए कोई भी फोन पड़ा है, अगर उठाते हो ऑटोमेटिकली स्क्रीन का जो लाइट है वाइक अप हो जाता है। Left to ear to answer call, basically कोई भी इनकमिंग कॉल आ रहा है ना, फोन को कान के पास लेकर आ जाइए, ऑटोमेटिकली कॉल रिसीव हो जाता है। साथ ही में जो flip to mute incoming call, incoming call आ रहा है तो फोन को पलट दीजिए, कॉल म्यूट हो जाता है। एडिशनल सेटिंग के अंदर और भी बहुत सारे बेहतरीन फीचर्स मिलता है, एक एक करके मैं आप लोगों को बता देता हूं। सबसे पहले वन हैंड मोड मिलता है। एक हाथों में अगर आप लोग यूज कर रहे हो वन हैंड मोड आपको बहुत हेल्प करेगा। लेकिन वन हैंड मोड को यूज करने के लिए दोस्तों आप लोगों को आ, मतलब ये जो बटन रहता है वो काम नहीं करता है, आपको जेस्टर्स में स्विच करना पड़ेगा। कुछ इस तरीके से करोगे वन हैंड मोड को इनेबल करने के बाद वन हैंड मोड इनेबल हो जाता है। असिस्टिव बल्ब का भी ऑप्शन देखने को मिलता है, इसको इनेबल कर दीजिए। देखिए सिंगल टैप करोगे बैक हो जाता है, डबल टैप करोगे यहाँ पे रिसेंट मेनू में आ जाओगे, टैप करके होल्ड करके रखोगे होम स्क्रीन में आ जाता है। लेकिन इसको कंट्रोल कर पाओगे, मतलब कस्टमाइज कर पाओगे, तो उसके लिए टैप मेनू के ऊपर टैप कर दीजिए। अभी टैप करने से बैक नहीं होगा, अभी मेनू खुल के आएगा। यहाँ पे जो होम स्क्रीन है ना, मैं चाहता हूँ होम स्क्रीन के जगह में one hand mode features add हो जाए। देखिए वन हैंड मोड इनेबल हो चुका है होम स्क्रीन के जगह में। मैं यहाँ पे जेस्टर्स यूज कर रहा हूँ, लेकिन बहुत सारे भाई लोग चाहता है बटन यूज करना, या बहुत सारे भाई लोग बटन यूज करता है, वो सारे भाई लोग चाहता है जेस्टर्स को यूज करना। तो उसके लिए दोस्तों एडिशनल सेटिंग के अंदर, नेविगेशन सिस्टम के अंदर यहाँ पे बटन या जेस्टर्स को इनेबल कर देना, इनेबल हो जाएगा। जब आप लोग न्यू फोन को सेटअप करोगे तब ना हर एक एप्लीकेशन यहाँ पे होम स्क्रीन में आ जाता है, और जब आप लोग एक हाथों में फोन को यूज कर रहे हो ये सारे एप्लीकेशन एक उंगली से ओपन तो नहीं होता। तो इसके लिए एक सॉल्यूशन है, इस साइड से स्वाइप कीजिए, हर एक एप्लीकेशन एक ही जगह में आ चुका है और यहाँ से ही दोस्तों सारे एप्लीकेशन को ओपन कर पाओगे। बाय डिफॉल्ट ये फीचर्स तो बंद ही रहता है। इसको इनेबल करने के लिए होम स्क्रीन में दो फिंगर से पिंच कीजिए, मोर सेटिंग के अंदर चलिए, यहाँ पे आप लोगों को आइकन पुल डाउन जेस्टर्स का ऑप्शन दिखाई देगा, इसको इनेबल कर दीजिए। होम स्क्रीन में डबल टैप करोगे स्क्रीन का जो लाइट है बंद हो जाता है, फिर से डबल टैप करोगे स्क्रीन का जो लाइट है वाइक अप हो जाता है। ये फीचर्स भी बाय डिफॉल्ट बंद ही रहता है। इसको इनेबल करने के लिए होम स्क्रीन में दो फिंगर से पिंच कीजिए, यहाँ पे मोर सेटिंग के अंदर चलिए, यहाँ पे आप लोगों को दिखाई देगा डबल टैप टू लॉक और थोड़ा ही नीचे डबल टैप टू वाइक और टर्न ऑफ स्क्रीन, ये दो फीचर्स को इनेबल कर दीजिए। इस फोन में कोई भी कॉल को बिना अनाउंसमेंट के रिकॉर्ड भी कर पाओगे। देखिए यहाँ पे गूगल डायलर दिया है ना, गूगल डायलर से कोई भी कॉल रिकॉर्ड होता नहीं है, इसीलिए प्ले स्टोर से ओ डायलर एक एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना पड़ेगा, परमिशन दे देना। यहाँ पे डिफॉल्ट जो डायलर है उसको सिलेक्ट कर लेना। उसके बाद थ्री डॉट के अंदर आके सेटिंग के अंदर आके यहाँ पे कॉल रिकॉर्डिंग को चेक करोगे, हर एक कॉल रिकॉर्ड होगा दोस्तों अगर आप चाहो तो। इवन आप पर्टिकुलर स्पेसिफिक कोई भी नंबर चाहते हो सिर्फ रिकॉर्ड हो, वो भी पॉसिबल है। इस फोन में 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलता है, बाय डिफॉल्ट वो भी बंद रहता है या ऑटो में रहता है। उसको 120 हर्ट्ज में सिलेक्ट करने के लिए सेटिंग के अंदर आना है, डिस्प्ले के अंदर आप लोगों को आ जाना है, थोड़ा ही नीचे यहाँ पे आपको स्क्रीन रिफ्रेश रेट का ऑप्शन दिखाई देगा, यहाँ पे हाई में सिलेक्ट कर दीजिए, स्मूथ एक्सपीरियंस मिलेगा। जब भी आप लोग न्यू फोन खरीदते हो ना, इंटरनेट स्पीड मीटर शो नहीं करता है। इसको इनेबल करने के लिए सेटिंग के अंदर आप लोगों को आना है, नोटिफिकेशन स्टेटस बार के अंदर आना है, स्टेटस बार के अंदर आ जाना है। यहाँ पे रियल टाइम नेटवर्क स्पीड इसको इनेबल कर देना दोस्तों। अभी इंटरनेट स्पीड मीटर शो करेगा कि आपके फोन में कितना स्पीड दे रहा है। इस फोन में कोई भी एप्लीकेशन के ऊपर आप लोग टाइमर भी लगा सकते हो। उसके लिए सेटिंग के अंदर डिजिटल वेलबींग के अंदर आ जाना है, डैशबोर्ड का ऑप्शन दिखाई देगा, नीचे में बहुत सारे एप्लीकेशन है। जनरली मैं चाहूंगा बीजीएमआई के ऊपर आप लोग इस्तेमाल करना, क्योंकि बहुत सारे लोग बीजीएमआई एडिक्ट होता है। तो बीजीएमआई को ओपन करके ऐप टाइमर में आके एक टाइम सिलेक्ट कर लेता हूं। जो टाइम मैं यहाँ पे सिलेक्ट किया हूं ना, दिन में बीजीएमआई उतना ही टाइम तक मैं यूज कर पाऊंगा, उससे ज्यादा नहीं। आप बीजीएमआई के अलावा और भी कोई भी एप्लीकेशन को सिलेक्ट कर सकते हो और टाइमर को बढ़ा सकते हो। आप लोग अगर टाइमर को डिलीट करोगे तो अनलिमिटेड टाइम के लिए आप लोग यूज कर सकते हो। अगर आप चाहते हो एक क्लिक में हर एक नोटिफिकेशन म्यूट हो जाए, उसका भी सॉल्यूशन है। नोटिफिकेशन ड्रॉयर में आ जाना, यहाँ पे म्यूट नोटिफिकेशन का एक ऑप्शन दिखाई देगा, इसके ऊपर टैप कर देना। अगर आप ऑफिस में हो और उस टाइम कोई भी एप्लीकेशन का नोटिफिकेशन आपको बहुत ज्यादा डिस्टर्ब करता है, उसका भी सॉल्यूशन है। नोटिफिकेशन ड्रॉयर में आप लोगों को आना है, यहाँ पे फोकस मोड का एक ऑप्शन दिखाई देगा, टैप करके होल्ड करके रखिए, फोकस मोड के अंदर चले जाओगे। मान लीजिए कोई भी एप्लीकेशन को आप लोग सिलेक्ट कर लीजिए, बहुत ज्यादा नोटिफिकेशन भेजता है, आप लोग टर्न ऑन कर दीजिए सिलेक्ट करके। जो भी एप्लीकेशन को सिलेक्ट करोगे वो एप्लीकेशन ब्लैक एंड व्हाइट हो जाएगा, नहीं तो एप्लीकेशन ओपन होगा और नहीं तो एप्लीकेशन से कोई भी नोटिफिकेशन वगैरह आएगा, जब तक आप लोग फोकस मोड को डिसेबल नहीं करते हो। अगर आपके घर में बच्चा है तो उन लोगों के लिए किड मोड भी इनेबल कर सकते हो। सेटिंग के अंदर आना है, स्पेशल फीचर्स के अंदर आना है, यहाँ पे आप लोगों को किड मोड का एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। देखिए अगर आप बच्चे को ये फोन दे रहे हो, किड मोड को इनेबल करके देना, आप जो सारे एप्लीकेशन का परमिशन दोगे बच्चे सिर्फ वही सारे एप्लीकेशन को यूज कर पाएगा, उससे ज्यादा कोई भी एप्लीकेशन को यूज नहीं कर पाएगा। अगर ये फोन आपके घर में कोई भी बुजुर्ग इस्तेमाल करने वाला है जिसके आंखों में उतना अच्छी तरीके से दिखाई ना देते हो, उन लोगों के लिए सिंपल मोड का फीचर्स है। सेटिंग के अंदर स्पेशल फीचर्स के अंदर सिंपल मोड का एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा दोस्तों, इसको एंटर कर देना। देखिए आइकन कुछ इस तरीके का बड़ा हो जाएगा, यूज करने में आसान रहेगा। कैमरा के अंदर भी कुछ फीचर्स देखने को मिलता है, जैसे कि कोई भी पिक्चर आप लोग खींचते हो वाटर मार्क को भी इनेबल कर सकते हो। उसके लिए थ्री डॉट के ऊपर टैप करके सेटिंग के अंदर आके वाटर मार्क ऑफ है आप लोग ऑन कर दीजिए। फ्रेम वाटर मार्क है, जनरल वाटर मार्क है, कुछ भी आप लोग सिलेक्ट कर सकते हो। इवन टाइम, डेट, लोकेशन को सिलेक्ट कर सकते हो। मैं फ्रेम को सिलेक्ट करता हूं और ऑन करता हूं। अभी देखिए एक मैं यहाँ पे सेल्फी कैमरा को ऑन करके एक पिक्चर खींच लेता हूं। अभी मैं सेल्फी कैमरा को ओपन करूं तो यहाँ पे देखिए दोस्तों आप लोगों को यहाँ पे नीचे में एक शो करेगा बैनर, मतलब जो वाटर मार्क है वो शो करेगा। इसी तरीके से वाटर मार्क को इनेबल कर सकते हो। देखिए कैमरा के चारों ओर एक येलो कलर का लाइट ब्लिंक कर रहा है, इसको भी आप लोग बहुत आसानी से इनेबल कर सकते हो। बाय डिफॉल्ट तो बंद ही रहता है। इनेबल करने के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उस लिंक के ऊपर टैप करके आप लोग हमारे वेबसाइट से ये एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हो। जेन्युइन ट्रस्टेबल एप्लीकेशन है। जब आप लोग एप्लीकेशन को ओपन करोगे ऐसा इंटरफेस दिखाई देता है, यहाँ से ही ऑन ऑफ हो जाता है। साथ ही में रिंग रेडियस को बड़ा या छोटा भी आप लोग कर सकते हो और यहाँ पे दोस्तों मूवमेंट स्पीड को ज्यादा करके कहीं भी मूव भी करवा सकते हो। मैं कैमरा के चारों ओर रखा हूं ताकि देखने में कूल लगे। इवन कलर में आके कलर वगैरह में चेंज कर पाओगे, ग्रेडियंट कलर भी रख सकते हो। ये था दोस्तों OnePlus Nord CE 4 Lite 5G का टॉप 50 प्लस अमेजिंग फीचर्स। अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा हो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले एक फ्रेश वीडियो में।